मुख्यमंत्री nitish kumar ने बेटियों के बीच 30 करोड़ रुपए बांटने का ऐलान किया है। दरअसल आपको बता दें कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत बिहार में छात्राओं को सरकार की तरफ से प्रोत्साहन राशि दी जाती है और अब शिक्षा विभाग ने पहली किस्त के रूप में 30 करोड़ रुपए की राशि जारी कर दी है, जिसका लाभ राज्य की इंटर पास, स्नातक पास अविवाहित लड़कियों को मिलेगा। बिहार में इंटर और स्नातक पास अविवाहित लड़कियों को मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत प्रोत्साहन राशि दी जा रही है। वैसी लड़कियां जो ग्रेजुएट हो चुकी हैं और अविवाहित हैं, उन्हें भी सरकार की तरफ से पचास-पचास हजार रुपए दिया जाएगा। राज्य में इसके लिए करीब बारह हजार लड़कियां हैं। वहीं इंटर पास की हुई लड़कियों को सरकार की तरफ से पच्चीस-पच्चीस हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। सीएम nitish kumar के नेतृत्व में चल रही सूबे की सरकार लड़कियों की शिक्षा पर प्रमुखता से काम करती आई है। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत दी जाने वाली प्रोत्साहन राशि पर भी सरकार गंभीरता से नजर बनाए हुए है। योजना के क्रियान्वयन में तेजी लाई जा रही है ताकि लाभार्थियों को प्रोत्साहन राशि उपलब्ध कराने में देर न हो। गौरतलब है कि बिहार में लड़कियों को शिक्षित करने को लेकर लगातार नई स्कीम सरकार लाती रही है। इसके तहत मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना को भी चालू किया गया है। इसका उद्देश्य लड़कियों को शिक्षित करना और बाल विवाह में कमी लाना है। ऐसे में ये कहना गलत ना होगा कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना एक सराहनीय पहल है, जिसका बड़ा असर अब देखने को मिल रहा है।